बड़ी खबर सामने आ रही है। देश के प्रधानमंत्री narendra modi ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। मोदी ने राष्ट्रपति भवन जाकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को अपना इस्तीफा सौंपा। साथ ही साथ मोदी ने अपने मंत्रिमंडल का इस्तीफा भी राष्ट्रपति को सौंप दिया है। राष्ट्रपति ने सभी का त्याग पत्र स्वीकार कर लिया है। अब राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री और केंद्रीय मंत्रिमंडल से अनुरोध किया है कि नई सरकार के गठन तक पद पर बने रहें। दरअसल आपको बता दें, लोकसभा चुनाव 2024 के परिणाम आने के बाद सिटिंग पीएम अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को सौंपते हैं। नई सरकार के शपथ ग्रहण तक पुरानी सरकार काम करती है। 2024 के चुनाव नतीजों में बीजेपी 240 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है और उसके नेतृत्व वाले एनडीए की तीसरी बार सत्ता में वापसी लगभग तय है। 7 जून को बीजेपी संसदीय दल की बैठक होगी, जिसमें pm modi को नेता चुना जाएगा। ये बैठक संसद भवन में दोपहर 2 बजे होनी है। बुधवार को दिल्ली में एनडीए के घटक दलों की बैठक होनी है। इसमें pm modi को फिर से एनडीए का नेता चुना जा सकता है। लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आने के साथ ही दिल्ली में सियासी हलचल बढ़ गई है। सूत्रों से खबर है कि मोदी के नेतृत्व में इसी सप्ताह नई सरकार का गठन हो सकता है। एनडीए के नेता के रूप में फिर से narendra modi 8 जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह 8 जून को हो सकता है। राष्ट्रपति भवन ने मंगलवार को ही बयान जारी किया था कि नए केंद्रीय मंत्रिमंडल के शपथ ग्रहण की तैयारियों के लिए राष्ट्रपति भवन 5 से 9 जून तक आम लोगों के लिए बंद रहेगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने pm modi सहित केंद्र सरकार के सभी वर्तमान मंत्रियों को आज रात को डिनर पर भी आमंत्रित किया है। दरअसल आपको बता दें, pm modi की अध्यक्षता में प्रधानमंत्री आवास पर केंद्रीय बैठक हुई है। इसमें वर्तमान लोकसभा 17वीं लोकसभा को भंग करने की सिफारिश को अब मंजूरी दे दी गई है और अब जल्द ही 18वीं लोकसभा का गठन होगा।